नमस्कार दोस्तों, मैं जानता हूं आप लोग पेगासस स्कैंडल पर एक वीडियो एक्सपेक्ट कर रहे हो, लेकिन मैं कुछ और दिन वेट करना चाहूंगा। काफी नई खबर है और दिन प्रतिदिन अभी भी नए खुलासे आए जा रहे हैं, तो कुछ दिन और वेट करते हैं, उसके बाद उस टॉपिक पर वीडियो आएगा। आज के वीडियो में मैं फाइनेंशियल एजुकेशन की सीरीज को कंटिन्यू रखना चाहूंगा। आज के वीडियो का टॉपिक है Credit cards. क्या होते हैं Credit cards, कैसे ये काम करते हैं, कैसे ये Credit card की जो कंपनीज होती हैं अपना पैसा कमाती हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, क्या आपको Credit card खुद से इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या इसके फायदे नुकसान है, आइए जानते हैं। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो आप स्कूल में पढ़ाई करने लग रहे हो और अचानक से पैंडेमिक आ जाता है। आपकी सारी पढ़ाई अब ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा होती है, लेकिन इन ऑनलाइन क्लासेस को अटेंड करने के लिए आपको एक स्मार्टफोन की जरूरत है और आपके पास कोई स्मार्टफोन नहीं है। आपको अर्जेंटली एक स्मार्टफोन खरीदना है, लेकिन आपके बैंक अकाउंट में पैसे नहीं है इसे खरीदने के। तो आप अपने पेरेंट्स को बोलते हो कि आपके बैंक अकाउंट में कुछ पैसे ट्रांसफर कर दें, लेकिन उन पैसों को ट्रांसफर करने में दो तीन दिन का समय लग जाएगा, लेकिन आपको स्मार्टफोन कल ही खरीदना है क्योंकि कल ही आपकी क्लास है। तो क्या किया जाए? ऐसी सिचुएशन में आप Credit card का इस्तेमाल करके एकदम से स्मार्टफोन खरीद सकते हो और बाद में पेमेंट कर सकते हो उसके लिए। तो एसेंशियली Credit card एक ऐसा कार्ड है जो आपको चीजें इंस्टेंटली खरीदने में मदद करता है, लेकिन आप उनके लिए पेमेंट एक्चुअली में बाद में कर सकते हो, महीने के एंड में कर सकते हो। आमतौर पर क्या होता है, आपके बैंक अकाउंट में पैसा है, बैंक अकाउंट से आपने कैश निकाला और कैश से पेमेंट कर दी। दूसरा ऑप्शन होता है आप debit card का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट से लिंक्ड होता है। जब आप debit card से पेमेंट करते हैं तो डायरेक्टली पैसे आपके बैंक अकाउंट से निकलकर वहां दूसरे इंसान को मिलते हैं। लेकिन Credit card में क्या होता है कि बैंक आपके behalf पे पेमेंट करता है, जिसे भी आप पेमेंट करने लग रहे हैं, और आप एक महीने के एंड में जाकर बैंक को पे कर देते हैं जितना भी पूरे महीना का खर्चा आया है उस Credit card का। आप एक महीने से ज्यादा भी लगा सकते हैं बैंक को देने में, लेकिन तब बैंक बड़ा हाई इंटरेस्ट चार्ज करता है, जैसे कि लोन में होता है। तो Credit card को बेसिकली एक तरह से मिनी लोन टाइप की चीज समझ लो। आमतौर पे जब आप लोन लेते हो, अगर कैश में लोन लेते हो तो आपको कैश में लोन मिलता है, लेकिन यहां पर लोन के बदले आपको बैंक एक प्लास्टिक का कार्ड दे रहा है जिसपे आपका नाम लिखा है, एक यूनिक नंबर लिखा है जिससे इस कार्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई किया जा सके, एक्सपायरी डेट है, पेमेंट किस तरह से प्रोसेस करी जा रही है। अब पेमेंट प्रोसेसिंग की कुछ कंपनियां होती हैं जैसे कि वीजा और मास्टर कार्ड हो गई, ये दो सबसे पॉपुलर कंपनीज हैं। ये बेसिकली पीछे का इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रही हैं जिससे कि Credit card की ट्रांजैक्शंस हो पाए। जो बैंक आपको Credit card इशू करता है वो वीजा या मास्टर कार्ड से अलग होता है। ये दोनों कंपनी सिर्फ पेमेंट प्रोसेसिंग की कंपनी है। और Credit card के पीछे एक मैग्नेटिक स्ट्रिप होती है और सीवीवी नंबर भी लिखा होता है। इसे संभाल कर रखना, सीक्रेट रखना काफी जरूरी है, नहीं तो आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। अब हर Credit card की दोस्तों एक क्रेडिट लिमिट होती है कि कितना पैसा आप स्पेंड कर सकते हैं उस Credit card से बिना बैंक को पैसा वापस दिए। अगर थर्टी थाउजेंड की लिमिट है तो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा आप उस Credit card से स्पेंड नहीं कर सकते। ये क्रेडिट लिमिट क्या होती है, ये बैंक टू बैंक डिपेंड करती है, आपने कौन सा कार्ड खरीदा है और बैंक आपका देखता है कि आपकी सैलरी कितनी है, आपका क्रेडिट स्कोर कितना है, उसके बेसिस पे जज करता है कि आपकी क्रेडिट लिमिट कितनी सेट करी जानी चाहिए। अगर बैंक को दिखता है कि आपकी सैलरी काफी ज्यादा है, आप अफोर्ड कर सकते हो ज्यादा पैसा वापस देना बैंक को, तो बैंक आपको ज्यादा ट्रस्ट करता है, इसलिए आपकी क्रेडिट लिमिट ज्यादा होती है। अब क्रेडिट स्कोर भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। अगर आप अपनी Credit card की पेमेंट्स और लोन की पेमेंट्स टाइम पर नहीं भरोगे तो बैंक को लगेगा कि आपको पैसे देना बड़ा रिस्की है, पता नहीं आप कब पैसे वापस लौटा कर ना दे पाओ। जो बैंक को रिस्क फेस करना पड़ता है आपको Credit card देते वक्त या लोन देते वक्त, इस रिस्क को जज करने के लिए बैंक ने अपना एक ग्रेडिंग सिस्टम बनाया है। बैंक आपको ग्रेड करता है। ये ग्रेड 300 से लेकर 900 के बीच में दिया जाता है और इसे क्रेडिट स्कोर कहते हैं। अगर आपका क्रेडिट स्कोर 750 और 900 के बीच में है तो ये बहुत अच्छा क्रेडिट स्कोर है। इसका मतलब है कि बैंक आप पर ट्रस्ट कर सकता है और रिस्क काफी लो है। लेकिन अगर आपका स्कोर 300 400 के आसपास है तो बैंक आप पर बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकता। तो आपके पुराने ट्रैक रिकॉर्ड को देखकर आपका क्रेडिट स्कोर निकाला जाता है और उसके बेसिस पर बैंक जज करता है कि आपके लिए क्रेडिट लिमिट ऊपर रखनी चाहिए या नीचे रखनी चाहिए। इनफैक्ट आपको Credit card देना भी चाहिए या नहीं देना चाहिए। अब आपके लिए क्या फायदा है अगर आप एक Credit card का इस्तेमाल करेंगे तो? एक एडवांटेज मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि अगर आप किसी चीज को अभी खरीदना चाहते हैं लेकिन उसकी पेमेंट महीने के एंड में जाकर करना चाहते हैं तो फायदा है इमीडिएट एक्सपेंसेस के लिए। दूसरा बड़ा एडवांटेज है कि Credit card को इस्तेमाल करना कम रिस्की होता है एक debit card के कंपैरिजन में। अगर कोई फ्रॉड होता है आपके साथ तो debit card के केस में पैसा सीधा आपके बैंक अकाउंट से निकल के वहां चला जाएगा, लेकिन Credit card के केस में आपका बैंक आपका Credit card इशूअर आपके behalf पर पे करेगा और अगर कोई फ्रॉड हो रहा है तो वो इन्वेस्टिगेट करके देख सकते हैं और अगर एक्चुअली में फ्रॉड हुआ है तो आपका पैसा वापस लौटा सकते हैं। इंडिया में क्या है कि अगर आपके Credit card को लेकर कोई फ्रॉड होता है तो कस्टमर की लायबिलिटी यानी आपकी लायबिलिटी जीरो है अगर आप उस फ्रॉड को तीन दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट कर देते हैं तो। तो सारा रिस्क कहीं पर पे करने का बेसिकली बैंक उठाने लग रहा है। तीसरा बड़ा एडवांटेज है जो रिवॉर्ड्स आपको मिलते हैं जब Credit card आप इस्तेमाल करते हैं तो। अब अलग-अलग banks अलग-अलग credit cards के अलग-अलग रिवॉर्ड सिस्टम्स होते हैं। कुछ में आपको कैशबैक मिलता है, कुछ में आपको बड़े डिस्काउंट्स मिलते हैं, कुछ में आपको इंश्योरेंसेज मिलती हैं, जैसे कि आपकी कोई एक्सीडेंट हो गया उसका इंश्योरेंस मिल रहा है आपको, या ट्रैवल इंश्योरेंस आपको मिलने लग रहा है Credit card के साथ फ्री में। डिपेंड करता है आपके Credit card पे कि आपको क्या बेनिफिट मिलने लग रहा है उसे यूज करने का। लेकिन आज के दिन ऑलमोस्ट हर Credit card में किसी ना किसी तरीके का रिवॉर्ड पॉइंट सिस्टम तो बना ही हुआ है। आप पॉइंट्स कलेक्ट कर सकते हैं और बाद में उन पॉइंट्स को एक्सचेंज कर सकते हैं किसी बड़ी चीज को खरीदने के लिए। अब कौन सा Credit card इस्तेमाल किया जाए, इसके लिए मेनली आपको तीन चीजों का ध्यान रखना है। पहला है जो बैंक आपके Credit card को इशू करने लग रहा है, जो भी रिवॉर्ड पॉइंट्स का सिस्टम है, जो फीस चार्ज करी जा रही है बैंक के द्वारा, और जो हिडन फीस होती है ये मोस्टली डिसाइड करी जाती है बैंक के द्वारा। दूसरा है कि कौन सा Credit card आप इस्तेमाल करने लग रहे हो उस बैंक के द्वारा जो ऑफर किया जा रहा है। कुछ हाई लेवल के credit cards में ज्यादा रिवॉर्ड्स मिलते हैं आपको, ज्यादा बेटर इंश्योरेंसेज मिलती हैं और पॉइंट्स भी ज्यादा मिलते हैं, लेकिन अक्सर उनकी फीस भी ज्यादा होती है। और तीसरी चीज ध्यान रखने वाली है कि कौन सा पेमेंट नेटवर्क उस कार्ड में यूज किया गया। जैसा मैंने बताया, वीजा और मास्टर कार्ड दो सबसे कॉमन पेमेंट नेटवर्क्स हैं, लेकिन इसके अलावा अमेरिकन एक्सप्रेस, डाइनर्स क्लब और रुपए भी है। हालांकि वीजा और मास्टर कार्ड दोनों इतने कॉमन है आज के दिन कि दोनों के बीच में नेग्लिजिबल फर्क है, लेकिन अमेरिकन एक्सप्रेस जैसे देखोगे तो उसमें इन दोनों के कंपैरिजन में ज्यादा फर्क है, क्योंकि ज्यादातर जगहों पे वीजा और मास्टर कार्ड एक्सेप्ट किया जाता है, अमेरिकन एक्सप्रेस एक्सेप्ट नहीं किया जाता। लेकिन अमेरिकन एक्सप्रेस का फायदा यह होता है कि उसके रिवॉर्ड्स कई ज्यादा होते हैं। मैंने बताया था कि banks मोस्टली रिवॉर्ड पॉइंट्स के सिस्टम को डिसाइड करते हैं, लेकिन कुछ हद तक ये पेमेंट नेटवर्क्स भी डिसाइड करते हैं कि हमारे नेटवर्क में क्या किस तरह के रिवॉर्ड्स दिए जाएंगे, बेनिफिट्स दिए जाएंगे Credit card होल्डर्स को। हालांकि एक इंटरेस्टिंग चीज ये नोट करने वाली है कि मास्टर कार्ड के और कार्ड्स इशू नहीं किए जा सकते अभी और इंडिया में, क्योंकि कोई गाइडलाइंस थी जो मास्टर कार्ड ने फॉलो नहीं करी और आरबीआई ने कहा कि जो एग्जिस्टिंग मास्टर कार्ड्स हैं उन्हें तो यूज करते रह सकते हैं लोग, लेकिन और मास्टर कार्ड्स इशू नहीं किए जा सकते जब तक मास्टर कार्ड कंपनी इन गाइडलाइन से कंप्लाई नहीं करती है। लेकिन ओवरऑल जो अलग-अलग banks हैं, ये भी इंटरेस्टिंग चीज है कि सब अलग-अलग proportion of Mastercard, Visa, American Express इस्तेमाल करते हैं। इस चार्ट में आप देख सकते हो कि कौन से अलग-अलग banks किस पेमेंट नेटवर्क को ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। कुछ banks हैं जैसे कि आरबीएल और येस बैंक जो सिर्फ मास्टर कार्ड को इस्तेमाल करते हैं हंड्रेड परसेंट। दूसरी तरफ कुछ banks हैं कोटक जैसे जो सिर्फ वीजा को ही इस्तेमाल करते हैं हंड्रेड परसेंट। अब banks की बात कर ही रहे हैं तो banks के पर्सपेक्टिव से चीजों को देखते हैं। ये सारे banks कैसे पैसा कमाते हैं Credit card से। सबसे सिंपल तरीका है पैसा कमाने का banks का, एनुअल फीस चार्ज करके। कुछ credit cards को यूज करने के लिए आपको ईयरली पेमेंट देनी पड़ती है। इसके अलावा और भी अलग-अलग तरीके की फीस चार्ज करी जाती है banks के द्वारा। अगर आप टाइम पर पैसे नहीं दे रहे हैं तो एक लेट फीस चार्ज करी जाएगी। अगर आप कैश निकालना चाहते हैं Credit card से तो अक्सर इस पे टू टू फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा पेमेंट आपको देना पड़ता है। लेकिन आप हैरान हो जाएंगे जानकर दोस्तों कि एक बड़ा हिस्सा इन बैंकों की कमाई का एक्चुअली में होता है लोगों की बेवकूफी। बहुत से लोग टाइम पर अपने Credit card के बिल्स नहीं भरते हैं महीने के एंड में, जिसकी वजह से banks उन पर एक बहुत हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करता है। और ये इंटरेस्ट रेट इतना हाई होता है कि ये थर्टी परसेंट तक जा सकता है अगर साल में आप गिनोगे तो, और जो कि लोन के इंटरेस्ट रेट से भी दो से तीन गुना होता है। और इतना हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करने पर बैंक को बहुत पैसे मिलते हैं और लोगों को पैसे गंवाने पड़ते हैं अपने। Credit card को इस्तेमाल करने वाला हर इंसान अगर टाइम पर अपनी पेमेंट्स देने लग गया तो इन banks के प्रॉफिट का बड़ा हिस्सा खत्म हो जाएगा। यही रीजन है दोस्तों कि कुछ देशों में credit cards इतने पॉपुलर नहीं है। कई यूरोपियन कंट्रीज में credit cards ज्यादा इस्तेमाल नहीं किए जाते क्योंकि लोगों का माइंडसेट ही ऐसा होता है कि वो हमेशा टाइम पर पेमेंट करते हैं, कभी भी कुछ ऐसा नहीं खरीदते जब उनके पास उसे खरीदने के पैसे नहीं है ईएमआई पर लोग चीजें नहीं खरीदते ज्यादा यूरोप में, तो Credit Cards इतने चलते नहीं है ज्यादा यूरोप में एज कंपेयर टू इंडिया और यूएसए जैसी कंट्रीज, जहां पर लोगों को आदत है तब चीजें खरीदने की जब उनके पास पैसे नहीं है उसे खरीदने के। इसीलिए यूरोपियन मार्केट्स में एन ट्वेंटी सिक्स और रेवोल्यूट जैसे कुछ ऑल्टरनेटिव banks ज्यादा पॉपुलर होने लग रहे हैं, जो Credit Cards के कुछ फंक्शंस ऑफर करते हैं। ये banks अपने debit cards देते हैं, कुछ debit cards में एनुअल फीस चार्ज करी जाती है और वो वाले debit cards आपको कुछ रिवॉर्ड्स ऑफर करते हैं जैसे कि इंश्योरेंसेज या कुछ, लेकिन जो सिक्योरिटी मिलती है आपको एक Credit card में वो यहां पर ऑफर नहीं करी जाती। तो कुछ फंक्शंस यहां पर Credit Cards के ऑफर करने की कोशिश करी जा रही है। देखना बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जैसे टाइम के साथ साथ जो जो एडवांटेजेस Credit Cards ऑफर करते हैं, आने वाले टाइम में ये जो कंपनीज हैं कोशिश कर रही हैं कि कैसे उन सारे एडवांटेजेस को अलग-अलग तरीकों से ऑफर किया जा सके और जो डिसएडवांटेजेस हैं Credit card के उन्हें कम किया जा सके। और इन कंपनीज के बीच में जब कंपटीशन बढ़ेगा तो हमारे लिए और एडवांटेजेस बढ़ेंगे और इन डिसएडवांटेजेस हमारे लिए कम होंगे। लेकिन अगर अभी की बात करें, जो डिसएडवांटेजेस हैं Credit Cards के वो शायद आपको ऑलरेडी क्लियर हो ही गए होंगे। जैसा मैंने बताया, अगर आप अपनी पेमेंट्स टाइम पर नहीं करेंगे, अगर आप अपने Credit Cards के बिल टाइम पर नहीं भरेंगे तो बहुत ज़्यादा आप इंटरेस्ट पे कर सकते हैं और बड़ी जल्दी एक डेट स्पाइरल के अंदर जा सकते हैं, जहां पर आप पेमेंट नहीं कर पाए टाइम पर तो आपको इतना ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज किया गया कि आपको और भी ज़्यादा पेमेंट करनी है। कुछ और दिन रुके, वो पेमेंट और भी ज़्यादा बढ़ गई और देखते ही देखते कुछ ही दिनों में, कुछ ही महीनों में वो पेमेंट इतनी ज़्यादा हो गई कि आपकी रीच से बाहर है। दूसरे डिसएडवांटेज की भी मैंने ऑलरेडी बात कर ही ली है, काफी हिडन फीस होती है Credit card. तो अब सवाल ये उठता है कि क्या आपको Credit card इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? इसका आंसर बड़ा सिंपल है दोस्तों, अगर आप टाइम पर अपनी पेमेंट्स करेंगे Credit card बिल्स की तो कर सकते हैं आप इस्तेमाल। दूसरी तरफ अगर आप Credit card का इस्तेमाल ऐसी चीजें खरीदने के लिए करेंगे जिन्हें आप अफोर्ड नहीं कर सकते, अगर आप ये सोचकर आज कुछ खरीदते हैं कि अभी मेरे पास पैसे नहीं है मैं Credit card पे खरीद लेता हूं, लेकिन तीस दिन बाद तक कहीं से पैसे का जुगाड़ कर लूंगा, तो मत इस्तेमाल कीजिए Credit card को, डेट ट्रैप में फंस सकते हैं आप। तीसरा, अगर आप कोई रिवॉर्ड्स देखकर Credit card को खरीदने चल रहे हैं तो थोड़ा सिचुएशन को इवैल्यूएट करके देखिए। जो अलग-अलग फीस आप पे करेंगे उस Credit card को इस्तेमाल करने की, अक्सर दो से तीन परसेंट प्रोसेसिंग फीस होती है, और जो रिवॉर्ड्स आपको उसके बदले मिलेंगे क्या वो एक्चुअली में वर्थ इट होंगे या फिर आपका नुकसान ही होगा वहां पे, तो थोड़ा ये कैलकुलेट करके देखना पड़ेगा आपको। लेकिन चौथा, अगर आपको कहीं ऑनलाइन पेमेंट करते वक्त या कहीं भी पेमेंट करते वक्त डर रहता है कि कहीं फ्रॉड ना हो जाए यहां पर, तो सेफ्टी बनाए रखने के लिए Credit card का ही इस्तेमाल कीजिए इस जगह पर। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होकर भी मुझे बताइए कि नेक्स्ट फाइनेंशियल एजुकेशन का वीडियो कौन से टॉपिक पर देखना चाहेंगे। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।